नमस्कार निज्विंग टीवी में स्वागत है आपका मैहूर रफी समी जारखंड विधान सभा शितकालिन सत्र आज से शुरू हो रहा है हमारे साथ मौझूद है मांडर विधायक सिल्पी निहा तिर्की जी मैं जिस तरह से विपक्ष कई मुद्दों को लेकर सरकार को घेरन कर यह बात है कि जो एहम मुद्दे हैं उनसे डाइलूट ना करें विजपी क्योंकि अभी जो धीरत साहू का मामला आ रहा है वो इसमें कॉमेंट करें यह भाजपा बीजएपी जो है वह एडी या सिभी आई की एजेंट तो नहीं है कि वह कॉमेंट कर रही है कि इसमें किस जो मैं इस बात में चर्चा भी करना चाहूंगे वन संरक्षन संसोधन 2020 जो आई है इसके अंतरगत के यह तमाम मुद्दे हैं जिससे भाजपा सरकार लोगों की नजर को भठकाना चाहती है इन तमाम चीज़ों पर चर्चा नहीं करेंगे यह लोग दो हजार ताइस में यह है वो पूरा डाइलूट हो जाएगा किसी भी नीजी कंपणी को केंद्र सरकार या नीजी वैक्ति को जमीन दे सकती है जाहे वो फॉरस्ट लैंड भी क्यूं नहों तो जिस ग्राम सभा को जार्खन में हम लोग लगातार मजबूत करने का बात करते हैं क्योंकि 70% आप चाहिए जहां तक ब्रश्ट अचार का बात है कोई भी ब्रश्ट अचार वैक्ति को आप उठा के देख लिजे किसी पे भी केस साबित हुआ है वो जाके भाजपा जॉइन किया है वो गंगा जल नहा लिया है तो इनको तो जो वो कहते हैं ना एक आत्मे सुर्मा एक आ जलने वाला है तो यह जनता भी इन तमाम चीजों को देखे और समझे क्या लगता है मतलब में मुद्धों को गौन करने के लिए केवल इस तरह के मामले को उठा करके सदन की करवाई बाहिर क्या आपसलूटली यह लोग कभी भी नहीं चाहते हैं कि में मुद्धों पे बहस हो चर्चा हो आज केंद्रे सरकार से कितने सारे सेंट्रली स्पॉंसर्डły स्कीम्स हैं जाए वो मंड्रेगा हो जाए हो इन तमाम चीजों पर उन्होंने फंडिंग को रोक दिया है वगर क्या ये उस पे बात करेंगे नहीं उनमें चीजों में बात नहीं करेंगे ये केवल और केवल नजर भटकाने का काम करते हैं तुनापने ये थी इसक जिन मुद्धों को लेकर सदन में आवाज उठाने की कोशिश करेंगा या बात कर रहा है वह मुद्ध जनता के वह मुद्ध नहीं हैं में मुद्ध को गौन करने की कोशिस विपख्ष हमेशंसे करता रहा है चैयोगी राकेश के साथ रफी समी निउस विंग राची